जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि अभी कुछ महीने पहले epfo का जो पासबुक का पोर्टल है उसको epfo ने बदल दिया है। पासबुक का जो इंटरफेस है उसको पूरा का पूरा नया लुक दे दिया है और वहां पर हमें काफ़ी सारे नए ऑप्शन देखने को अब जो है मिल रहे हैं। और मैंने वीडियो भी बनाई थी और आपको बताया था कि कैसे आप नई पासबुक में अपना pf का बैलेंस पता कर सकते हो और कुछ मैंने अच्छे अपडेट के बारे में भी जानकारी दी थी कि नए पासबुक पोर्टल पर आपको जो है ये एक्स्ट्रा एडवांस आपको फीचर देखने को मिलते हैं, नए ऑप्शन epfo ने ऐड किए हैं। अब हमने हमारे एक मित्र का जो है एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी थी, तो एक और नया अपडेट हमें देखने को मिला जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। और मेरी कोशिश भी यही रहती है कि जब भी कोई नया अपडेट epfo करता है तो जो भी अच्छा अपडेट आए मेंबर्स के लिए, जो भी नया ऑप्शन आए, सारे अपडेट आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी शेयर करो, जिससे कि आप सभी को उस नए अपडेट के बारे में पता रहे। बट आप वीडियो को लाइक करने में काफ़ी कंजूसी करते हो, तो वीडियो को लाइक कर दिया करो यार। और जो मैं जानकारी आप सभी के साथ शेयर करता हूं आपको कैसी लगती है, प्लीज दो चार सेकंड लगेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up और हमने टेलीग्राम पर भी चैनल बना लिया है। सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अब चलिए जान लेते हैं पूरी डिटेल से इस नए अपडेट के बारे में। तो नया अपडेट आपको, जो नया अपडेट मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, ये तभी आपको देखने को मिलेगा जब आप एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए अप्लाई करेंगे, या फिर पूरा pf का पैसा निकालने के लिए अप्लाई करेंगे, या फिर pf का पैसा ट्रांसफर करने के लिए आप अप्लाई करेंगे, या फिर मंथली पेंशन हो गया, टेंशन स्कीम सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करेंगे, तभी आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा। कहां पर, चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में कोई भी इंटरनेट ब्राउजर ओपन कर लेना है, जैसे कि गूगल क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, और सर्च करना है epf passbook. epfo का जो पासबुक का पोर्टल है उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने पासबुक का पोर्टल ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर आपको अपना 12 डिजिट का यूएन नंबर मेंशन करना है, यहाँ पर पासवर्ड मेंशन करना है और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके साइन इन कर लेना है। कैप्चा कोड समझ में नहीं आता तो यहाँ पर देखो रिफ्रेश का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नया कैप्चा कोड आ जाएगा। तो चलिए पूरी डिटेल मेंशन करके मैं लॉगिन कर लेता हूं। यहाँ पर मैंने सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन कर लिया है, यहाँ पर लोडिंग हो रहा है और यहाँ पर देख सकते हो लॉगिन हो गया है। अब अगर हमने एडवांस के लिए या फिर जो है पूरा pf का पैसा या फिर मंथली पेंशन के लिए फॉर्म टेन डी pf transfer करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी है तो हम क्लेम स्टेटस कैसे हम देख सकते हैं, तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है हमें क्लेम्स का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लेम्स के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है क्लेम स्टेटस और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। अगर कोई पेंडिंग क्लेम आपका है तो वो यहाँ पर पेंडिंग क्लेम्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जितने भी क्लेम आपके सेटल्ड हुए हैं वो यहाँ पर आपको क्लिक करके देख सकते हो, और कोई क्लेम आपका रिजेक्ट हुआ है तो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि टोटल क्लेम आपने कितने करे, कितने अप्रूव हुए, कितने रिजेक्ट हुए और कितने जो है इन प्रोसेस या फिर जो है पेंडिंग है, यहाँ पर इनका एक दिखा रहा है और यहाँ पर ग्राफ के माध्यम से भी आप देख सकते हो। अब देखिए हमने जो है ना pf का पैसा एडवांस में निकालने के लिए फॉर्म 31 अप्लाई किया था, कब? 8 जुलाई 2023 को। अब नया जो अपडेट है ना वो ये है कि अब यहाँ पर दो अपडेट मैं आपको बता रहा हूं। पहला तो ये कि यहाँ पर आपको जो है क्लेम और ट्रैकिंग आईडी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। पहले जो है एक क्लेम आईडी आपको देखने को मिलती थी, है ना, तो अब जो है क्लेम आईडी भी आपकी यही रहेगी और ट्रैकिंग आईडी भी यही रहेगी। कोई आपसे क्लेम आईडी पूछता है या फिर ट्रैकिंग आईडी पूछता है तो यहाँ पर जो मेंशन रहता है वो आप जो है प्रोवाइड कर सकते हो। पहला तो अपडेट ये है और यहाँ पर भी आप देख सकते हो, यहाँ पर मेंशन है क्लेम ट्रैकिंग आईडी, क्लियर। अब दूसरा जो अपडेट है, काफी सारे pf मेंबर्स को पता नहीं रहता था, जो नए pf pf मेंबर्स है जिनको नॉलेज नहीं रहती कि उन्होंने जो एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी है या फिर पूरा pf का पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी है, तो epfo के कौन से pf ऑफिस में रिक्वेस्ट गई है। अब यहां पर आपको पता चल जाएगा, देख सकते हो ऑफिस नेम और यहां पर इनका आ रहा है दिल्ली नॉर्थ। तो इनकी जो एडवांस की जो रिक्वेस्ट गई है, इन्होंने एडवांस में pf का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 31 अप्लाई किया था, तो उसकी जो रिक्वेस्ट गई है वो कौन से epfo के pf ऑफिस में गई है, वो गई है दिल्ली नॉर्थ। तो यहां से जो है ना ऑफिस नेम का ये जो कॉलम है, यहां से आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो रिक्वेस्ट है क्लेम की वो epfo के कौन से pf ऑफिस में गई है। अब इससे आपको क्या फायदा होगा, इससे आपको ये फायदा होगा, एक तो आपको पता चल गया कि epfo के कौन से pf ऑफिस में गई है। दूसरा ये, अगर आपका क्लेम बार बार रिजेक्ट होता है तो आप वहां पर विजिट कर सकते हो, आपको पता रहेगा कि भाई यहां पर गई है। तीसरा ये, अगर आपका क्लेम काफी दिनों से पेंडिंग है तो उस pf ऑफिस का जो व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है उस पर आप जो है बात भी कर सकते हो, उनसे डिस्कस भी कर सकते हो कि मेरा जो क्लेम है क्यों रिजेक्ट कर रहे हो, इतने दिन से पेंडिंग है, क्यों पेंडिंग है। तो इससे आपको ये फायदा होगा। पहले जो पुरानी जो पासबुक का जो फॉर्मेट था, क्लेम स्टेटस का जो फॉर्मेट था, वहां पर जो है pf ऑफिस का नाम नहीं आता था। अब यहां पर जो है pf ऑफिस का नाम आ रहा है, ठीक है। ओनली ये आपको जब तक पेंडिंग क्लेम रहेगा तभी आपको देखने को मिलेगा। अगर आपका एक बार क्लेम सेटल हो जाता है तो फिर आपको नहीं देखने को मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पर इनका जो क्लेम है सेटल हो गया था, तो यहाँ पर ओनली अप्रूव डेट यहाँ पर आ रही है, ऑफिस का नाम जो है हट गया है। तो अगर आपका पेंडिंग क्लेम है ना, तो यहाँ पर आपको जो है pf ऑफिस का नाम आपको देखने को मिलेगा। अब एक चीज और दिखा देता हूं, मैं epfo की वेबसाइट ओपन कर लेता हूं, एक सेकंड रुको आप। अब यहां पर मैंने जो है epfo की वेबसाइट मैंने ओपन कर ली। अब यहां पर देखिए व्हाट्सएप का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। जैसे इस पर आप क्लिक करते हैं तो यहां पर epfo के जो pf ऑफिस है, जो जोनल ऑफिस है, उनके व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर यहां पर मेंशन है। अब यहां से जो है ना, यहां पर दिल्ली नॉर्थ में जो है कॉपी कर लेता हूं और यहां पर जो है सर्च करते हैं दिल्ली नॉर्थ, ठीक है। तो यहां पर आ गया। तो यहां पर देखिए दिल्ली नॉर्थ का ये है व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर।
तो अगर आपका क्लेम दो महीने हो गए, तीन महीने हो गए, है ना, या फिर आपका जो है बार बार क्लेम रिजेक्ट हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ पूछना है, कुछ हेल्प लेनी है, तो यहाँ पर जो व्हाट्सअप हेल्पलाइन नंबर है उनसे आप बात भी कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो हमने जो यहाँ पर कॉपी किया यहाँ से, ठीक है, कॉपी किया और यहाँ पर जैसे ही कंट्रोल एफ किया और यहाँ पर पेस्ट किया और यहाँ पर आ गया दिल्ली नॉर्थ, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो ये आपको फायदा होगा। इसके साथ साथ आप जो है ऑफिस का एड्रेस भी पता कर सकते हो। कैसे, यहाँ पर epfo की वेबसाइट पर मैं आ गया हूँ। अब यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा, कहाँ गया, ये रहा लोकेट एन epfo ऑफिस। इस पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए राज्य स्टेट, यहाँ पर आपको दिल्ली, क्योंकि यहाँ पर आ रहा है दिल्ली नॉर्थ, ठीक है। तो यहाँ पर दिल्ली किया और यहाँ पर जिला, यहाँ पर आपको करना है दिल्ली नॉर्थ, तो यहाँ पर नॉर्थ दिल्ली ये रहा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर पिन कोड आप कोई भी सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आ गया pf ऑफिस का कंप्लीट एड्रेस भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। दिल्ली नॉर्थ में यहाँ पर पिन कोड, ये जो पिन कोड यहाँ पर मेंशन कर रखा है, इन ये जितने भी एरिया के ये पिन कोड है उनका जो है ना, या उनका जो pf ऑफिस है वो दिल्ली नॉर्थ है, वो यहाँ पर उसका कंप्लीट एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर एड्रेस भी आप पता कर सकते हो, जान सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो, ये रहा address regional office Delhi north, है ना। तो इस तरह से आपको ये फायदा होगा इस नए अपडेट से। मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी। और जब आप अपना पूरा काम कर ले तो यहाँ पर लॉगआउट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके जो है अपना अकाउंट लॉगआउट जरूर कर लीजिएगा। और देखिए मेरी कोशिश भी यही रहती है कि मैं आपको जो है पूरी कंप्लीट जानकारी दूं, अच्छे तरह से समझाऊं एक एक चीजें, जिससे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं और आपको एक नई जानकारी मिले, अच्छी तरह से आपको समझ में आए। काफी सारे भाई कहते हैं वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, भाई जब अच्छी तरह से एक्सप्लेन करेंगे, अच्छी तरह से समझाएंगे तो वीडियो ऑटोमेटिक लंबी हो जाती है। मैं जानबूझकर वीडियो लंबी नहीं करता। अगर मैं 50 सेकंड 1-2 मिनट में अगर बात खत्म कर दूंगा तो आपको आधी अधूरी नॉलेज मिलेगी, आपको समझ में नहीं आएगा। इसी वजह से मैं चाहता हूं कि अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूं, थोड़ा सा 15-20 सेकंड 1-2 मिनट एक्स्ट्रा लग जाए, बट आपको समझ में अच्छी तरह से आए, तो यही मेरी कोशिश रहती है। बाकी ये जो जानकारी मैंने आप सभी के साथ शेयर करी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मिलता जल्द एक और नई जानकारी एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।